नमस्कार दोस्तों, मैं हूं प्रकाश और आप सभी को यूट्यूब चैनल में स्वागत है। आज की इस वीडियो में अपन बात करेंगे टूल के बारे में। तो चलिए मैं बता देता हूं कि कौन सा टूल के बारे में आज समझने वाले हैं। तो सबसे पहले टूल बॉक्स में जाएंगे और यहां पर आपको दिखाई दे रहा होगा सबसे टॉप में पिक टूल है, उसके ठीक नीचे यहाँ पर शेप टूल है। तो यहाँ पर छोटा वाला जो आइकन है इसमें क्लिक करेंगे और यहाँ पर देखेंगे ढेर सारा टूल आपको देखने को मिल जाएगा। सबसे पहले तो यहाँ पर shape tool, smooth tool, smear tool और ट्विलर टूल, ये सारे टूल के बारे में मैंने पहले से वीडियो बना के रखा है। यदि आपने नहीं देखा है तो उस वीडियो को भी देख सकते हैं चैनल में से। और बाकी के यहाँ पर तीन टूल जो बच रहे हैं इसके बारे में आज इस वीडियो में मैं शेयर करने वाला हूँ। एक्चुअली यहाँ पर चार टूल है, जैसे कि आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा होगा attract and repel tool, smooth tool और Roughen tool. तो इस टूल के बारे में बात करेंगे, ये किस प्रकार से CorelDRAW के अंदर में वर्क करेगा, इसका पूरा डिटेल इस वीडियो में आपको देखने को मिलेगा। तो चलिए हम लोग वीडियो को शुरू करते हैं और समझते हैं कि इसको किस प्रकार से CorelDRAW के अंदर में यूज में लाना है। इसको समझने के लिए अपन क्या करेंगे, सबसे पहले तो टूल बॉक्स में जाएंगे और रेक्टेंगल टूल को सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पर रेंडमली एक रेक्टेंगल बनाता हूँ इस तरीके से, ठीक है। इसको कलर कर देता हूँ, कोई भी कलर, मैं ग्रीन कर रहा हूँ और इसका एक डुप्लीकेट बनाता हूँ इधर, ठीक है। इसको रेड कर देता हूँ, बिना कलर में भी चलेगा बट मैं कलर कर दिया, चलो ठीक है। इसको सेलेक्ट करेंगे, आप उस टूल को सिलेक्ट करेंगे जिसके बारे में समझना है। यहाँ पर क्लिक करेंगे, छोटा वाला एरो का आइकन दिख रहा है, इसमें क्लिक करेंगे, इस तरह से आ जाएगा। और सबसे पहले तो Attract & Repel tool को सिलेक्ट करेंगे, इसमें क्लिक करेंगे और यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा होगा ये यहाँ पर दो टूल दिखाई दे रहा है। ये पहले वाला है, ये Attract tool है और ये सेकंड वाला जो है ये Repel tool है। तो इसको दोनों को एक एक करके समझने का प्रयास करते हैं। सबसे पहले मैं यहाँ पर समझा दूं कि ये जो मेरा कर्सर पॉइंट जो दिख रहा है ये सर्कल टाइप का बड़ा सा बन गया है, तो इसका कारण ये है कि इसका साइज है, यहाँ से आप छोटा बड़ा कर सकते हैं। अभी फोर्टी पॉइंट जीरो एम एम है तो इसको मैं थर्टी कर देता हूँ, इस प्रकार से ये भी छोटा हो जाएगा। और ये नेक्स्ट वाला जो ऑप्शन है यहाँ पर थर्टी दिया हुआ है, ये रेट है यानी कि स्पीड है, टाइम। तो चलिए अब इसको किस प्रकार से वर्क करना है इसका बारे में समझने का प्रयास करते हैं। सबसे पहले इस वाले टूल को सिलेक्ट करेंगे, Attract tool, ठीक है। सिलेक्ट कर लिया और ये ऑब्जेक्ट तो सिलेक्ट है ही, तो इसको किस प्रकार से करेंगे, यहाँ पर बाहर में क्लिक करेंगे और इस तरीके से ड्रैग करेंगे, इस प्रकार से ये बनेगा, ठीक है। यहाँ पर भी इसी प्रकार से, इस तरीके से, इस प्रकार से ये काम करता है।
इस तरीके से मतलब हम डिजाइन क्रिएट कर सकते हैं। एक चीज़ यहाँ पर आपको समझ में आ गया होगा कि ये वाले जो इसको इस तरीके से जब ड्रा करते हैं, जितना स्लो ड्रा करेंगे उतना ये लंबा सा इस प्रकार से ये बनेगा। और अंदर से भी मतलब बाहर की ओर करना है तो आप कर सकते हैं, इस प्रकार से ड्रा करेंगे तो बाहर की ओर ये डिजाइन इस प्रकार से बनना शुरू हो जाएगा इस तरीके से, ठीक है। इस प्रकार से ये तो आपको समझ में आ गया कि ये किस प्रकार से वर्क करता है। अब नेक्स्ट वाले टूल को हम समझने का प्रयास करते हैं, ये Repel tool. इसमें मैंने क्लिक कर दिया, यानी कि सेलेक्ट हो गया। अब ये किस प्रकार से वर्क करता है, अब इसको सेलेक्ट कर लेते हैं। सबसे पहली बात तो बिना सेलेक्ट किए ये वर्क नहीं करता है। अब यहाँ पर हम बाहर में थोड़ा सा हम क्लिक करते हैं, यहाँ पर कर्सर को देखिए और यहाँ पर क्लिक करके रखेंगे तो इस प्रकार से ये गैप बन जाता है। नेक्स्ट यहाँ पर इस प्रकार से क्लिक करके रखेंगे तो इस प्रकार से बनता चला जाएगा, ठीक है। ये भी एक बेहतरीन डिजाइन है इस प्रकार से। अगर इसका साइज को हम बड़ा करें तो कैसा होगा, यहाँ पर हम 40 डाल देते हैं, ठीक है, बाकी सेम रहेगा। और यहाँ पर हम क्लिक करके रखेंगे, इसको सेलेक्ट कर लेते हैं सबसे पहले तो, और यहाँ पर हम क्लिक करके रखेंगे इस प्रकार से। ये जो कर्सर पॉइंट में जो सर्कल टाइप का दिख रहा है, ये जितना बड़ा है उतना ही बड़ा यहाँ पर बन चुका है। अब यहाँ पर भी इसी प्रकार से कर लेता हूँ, इस तरीके से ये बन जाता है। अगर यदि हमको ये बाहर की ओर करना हो तो क्या करेंगे, तो सेम ऐसे करेंगे, अंदर में ये कर्सर का जो पॉइंट है इसको प्लेस करेंगे और इस प्रकार से प्रेस करेंगे थोड़ा देर के लिए तो इस प्रकार से बन जाता है, इस प्रकार से, ठीक है। बहुत ही सिंपल है। तो इस तरह से ये जो टूल है ये वर्क करता है। यहाँ तक तो बात आपको समझ में आ गया होगा। चलिए मैं इसको कंट्रोल जेड करके मैं पहले की तरह बना देता हूँ, ठीक है। अब अगले वाला टूल को समझने का प्रयास करते हैं। मैं चेंज कर देता हूँ यहाँ से, ठीक है। अब Smudge tool इसको सेलेक्ट कर लेते हैं। ये आपको दिखाई दे रहा होगा इलिप्स टाइप का बन गया, यानी कि अंडाकार। ये किस प्रकार से वर्क करता है, सबसे पहले तो इसको सेलेक्ट करेंगे यानी कि ऑब्जेक्ट को, और यहाँ पर क्लिक करेंगे इस वाले लाइन में, ठीक है। एक बार इस तरीके से ये काम करता है, बाहर की ओर भी अंदर की ओर भी इस तरीके से। थोड़ा सा हम बाहर करेंगे, बाहर क्लिक करेंगे तो अंदर की ओर बनेगा इस प्रकार से, और थोड़ा सा हम नीचे यानी कि अंदर से क्लिक करेंगे एक बार तो बाहर की ओर इस प्रकार से बनेगा, ठीक है। और इसके अलावा आप क्या कर सकते हैं, और यहाँ से हम इसको इस प्रकार से अगर यदि हम अंदर की ओर ड्रैग करेंगे तो इस तरह से बनेगा, ठीक है। और अंदर से हम बाहर की ओर ड्रैग करेंगे तो इस प्रकार से बनेगा, यहाँ से इस प्रकार से इस प्रकार से, ठीक है। तो इस प्रकार से ये काम करता है। ये तो ऐसे ही मैंने आपको करके दिखा रहा हूँ कि इस प्रकार से ये काम करता है। अब जब कोई पर्टिकुलर डिजाइन तैयार करेंगे तो उस हिसाब से आप कोई भी शेप को इस प्रकार से आप डिजाइन दे सकते हैं। अपना जो भी आपका डिजाइन का जो प्लानिंग है उस हिसाब से आप इसको क्रिएट कर सकते हैं। तो ये भी समझ में आ गया ये किस प्रकार से वर्क करता है। चलिए हम नेक्स्ट देख लेते हैं, ठीक है। इसको मैं कंट्रोल जेड करके सीधा कर देता हूँ। अब नेक्स्ट वाला टूल को हम सेलेक्ट करते हैं। यहाँ पर है ये Roughen tool, ठीक है। इसको मैंने सेलेक्ट कर लिया और ये जो कर्सर पॉइंटर आपको दिखाई दे रहा होगा ये यहाँ पर ट्वेंटी पॉइंट ज़ीरो एम एम है, तो उस हिसाब से इसका इतना ही बड़ा यहाँ पर दिख रहा है। इसको आप यहाँ से बड़ा भी कर सकते हैं, ठीक है। और हम करके देख लेते हैं किस प्रकार से काम करता है। सबसे पहले तो मैंने सेलेक्ट कर लिया और यहाँ से इस प्रकार से ड्रैग करेंगे इस तरीका से, ठीक है। इस प्रकार से मैंने ड्रैग कर लिया। चलिए यहाँ पर ट्वेंटी है और यहाँ पर वन है, मैं यहाँ पर चेंज कर देता हूँ, यानी कि अभी टू है, मैं यहाँ पर थ्री कर देता हूँ, ठीक है। तो किस प्रकार से दिखना है इसको सेलेक्ट करेंगे और यहाँ से ड्रैग करना शुरू करेंगे इस प्रकार से, ठीक है। तो इस तरह से ये डिजाइन बनेगा। अगर यदि आप यहाँ पर यहाँ से अगर यदि संख्या बढ़ाते हैं, मैं फाइव डाल देता हूँ, ठीक है, और इंटर प्रेस कर लिया और इसी में मैं बना देता हूँ, ये सेलेक्ट है ही, ठीक है। तो यहाँ से हम इस प्रकार से ड्रैग करेंगे इस प्रकार से, ठीक है। तो इस तरीके से ये डिजाइन बनता चला जाएगा। बहुत ही सिंपल है। और इसको सेलेक्ट करेंगे, इसमें काम करना हो तो इस प्रकार से आप बना सकते हैं बड़े ही आसानी से। बहुत ही बेहतरीन डिजाइन इसमें भी क्रिएट होता है। तो इस तरीके से ये काम करता है आपका ये टूल, यानी कि Roughen tool, ठीक है। तो आपको समझ में आ गया होगा किस प्रकार से काम करता है। तो जब पर्टिकुलर डिजाइन बनाएंगे तो उस हिसाब से आप सेट कर लीजिए और बनाइए, ठीक है। तो यहाँ पर हम एक बार चेंज कर लेता हूँ, ट्वेंटी है तो थर्टी कर देता हूँ, ठीक है। और यहाँ पर मैं सिक्स कर देता हूँ, ठीक है। सिक्स मैंने डाल दिया। अब इसको सेलेक्ट करते हैं और यहाँ से हम ड्रैग करना शुरू करते हैं इस प्रकार से। आपको दिखाई दे रहा होगा बहुत ही बेहतरीन डिजाइन बन रहा है। नीचे भी इसी प्रकार से आप कर सकते हैं इस तरीके से, जहाँ तक आपका ज़रूरत हो वहाँ तक आप बना सकते हैं। इसमें भी मैं चेंज कर देता हूँ। अगर यदि यहाँ पर हम फोर्टी डालूँ तो क्या होगा, ठीक है। आप देख लीजिए, इसको सेलेक्ट कर रहा हूँ और यहाँ से ड्रैग करना शुरू करेंगे यहाँ तक, ठीक है। और यहाँ से भी ड्रैग करेंगे इस प्रकार से, ठीक है, वापस कर रहा हूँ मैं यहाँ से करके यहाँ तक। ठीक है, तो इस तरह का डिजाइन आपको इस टूल के माध्यम से आप बड़े ही आसानी से आप बना सकते हैं। तो आपको शायद समझ में आ गया होगा कि ये जो टूल है जो मैंने अभी बताया किस प्रकार से वर्क करता है CorelDRAW के अंदर में। लोगो डिजाइन करना है तो आप चैनल में से आप देख सकते हैं, ढेर सारा वीडियो बना हुआ है, आप उस वीडियो को देख करके आप अपना प्रैक्टिस कर सकते हैं। आप इसमें ज़्यादा से ज़्यादा जितना प्रैक्टिस करेंगे उतना आप इसमें कॉन्फिडेंस होते चले जाएंगे और आपको कोई भी डिजाइन बनाने के लिए आसान भी हो जाएगा। तो चलिए हम नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, आज के लिए इतना ही और thank you so much for watching this video.